इस चार्ट में comparison दी गई है stock versus nifty की 1st January 2020 से आज तक, इसमें हम prices का sudden fall और recovery दोनों एक साथ देख सकते हैं. 1st January से मार्ज 2020 तक nifty 38% डाउन था और ये stock सिर्फ 25-30% नीचे जाता है, इसका मतलब ये stock मुश्किल के समय में मजबूती से खड़ा रहा था. ये stock बड़ी तेजी से उपर चला है, कहा नifty की movement और कहा इस stock की movement. Stock का current performance हमने देखा, अब long term performance देखते हैं. 1-1-2014 को share price थी और index था, 6 साल बाद share price थी और index था, lockdown में जब lowest point पर market थी, तब 23 मार्थ 2020 को share price थी, और index था, और current price है, और index है, अगर हमें nifty के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है, तो हमारे stock में 4 बाते होनी चाहिए. 1-1, लंबी एउदी में share price बढ़ती रहनी चाहिए. 2-2, जब market में बड़ी गिरावट आती है, तो हमारा stock ज्यादा नहीं गिरना चाहिए, nifty के मुकाबले. 3-3, जैसे ही market recover होती है, हमारा stock तेजी से recover भी करना चाहिए, nifty के मुकाबले. 4- हमारा share अपने sector का top share होना चाहिए. इस वीडियो में हम देखेंगे के हमारा share nifty से better है या नहीं, यानि कि पहले 3 points इस वीडियो में देखे जाएंगे. अगर आपको sector का top share चुनना है, तो उस वीडियो की link description में दी गई है. 1-1-2014 को 1 लाग रुपए इस शेर में इन्वेस्ट किये. 6 साल बाद 1-1-01-2020 को इस शेर में इन्वेस्ट किये हुँ 1 लाग रुपए हो गए. मार्च में इस investment की value हो गई. और current share investment की value है. 1-1-2014 के दिन 1 लाग रुपए nifty 50 shares में इन्वेस्ट किये. 6 साल बाद 1-1-2020 के दिन Nifty 50 में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपे हो गए मार्च 2020 में इस इन्वेस्टमन की वेल्यू हो गई और करण Nifty 50 इन्वेस्टमन की वेल्यू है Nifty में एप्रिसेशन ज़्यादा हुआ है इसलिए 1st पॉइंट Nifty ने जीत लिया है Second Point Share में जीता Third Point Share में जीता Overall Share जीता यही फिगर्स चार्ट में देखते हैं एक मिनिट के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि ये Share और Nifty का Index जैसे पिछले साथ सालों में चले हैं वैसा ही अगर अगले साथ सालों तक चले तो उनकी वेल्यू कहां पहुँचेगी यही एक लाख रुपे की अगर हमने 8% इंट्रेस से fix deposit की होती तो आज उसकी वेल्यू हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने परसंटेज का रिटन दिया ये Share ने कितने परसंटेज का रिटन दिया स्टोक मार्केट में अगर रिटन ज्यादा है तो रिस्क भी ज्यादा है ये आकड़े देखकर अगर किसी को विचार आए कि मैं bank FD तोड़कर share खरीद लूँ तो उसके लिए ये है अगला चार्ट जो 1-1 2020 से 31st मार्च 2020 का है ये comparison है 1st October 2020 से आज तक की यहां पर share मजबूत रहा ये comparison है 1st December 2020 से आज तक की यहां पर share मजबूत रहा थैंक यू